रोजाना ताजा घबरे सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल टॉप नियूज को और दबाए इस घंटे को ताकि आपको मिले रोजाना नए नए अपडेट्स हादसा जबलपूर नरसिहपूर रेलवे ट्रेक पर थम गिट ट्रेने जनता एक्सप्रेस अहित कई ट्रेने प्रभावित जबलपूर इटार सी जबलपूर रेलखन पर सोमवार को बड़ा हादसा अंटल गया मुमस के करवट लेने और तेज जांदी के चलते एक बड़ा वरिक्ष गोटे गाओं के पास रेलवे ट्रेक के ऊपर गिर गया इससे इलेक्ट्रोनिक इंजन तक करण पहुचाने वाली उची वायर भी टूडगी ये तो गनमीत रही की हादसे के वक्त वहां से कोई ट्रेन नहीं गुज़री वरना बड़ा वादसा हो सकता था वहीं ट्रेक पर पेड गिरने के कारण एक और का यातायात फिलहाल थप हो गया है नरसिहपूर जवलपूर के बीच कई ट्रेनों के पहिये फिलहाल थम गए रेत यात यात बाधित होने से जनता एक्स प्रेसा हित कई ट्रेनों की चाल बेगड़ गी है रेल प्रशासन द्वारां ट्रेक पर गिरे पेड़ को हटाने और ट्रेनों को दूसरी लाइन से निकालने की कवायद जारी है गेट नमबर दो सवबान में के पास घटना सूत्रों के अनुसार सोमवार को दोपहर बाद चली तेज हवाओं के चलते श्री धामकर कबेल के बीच गेट नमबर दो सवबान में के पास डाउन ट्रेक पर एक बबूल का पेड़ गिर कर रेल लाइन के उपर गिर गया इस पेड की चपेट में उची वायर भी आ गया पेड के काफी बड़ा होने के कारण उसके गिरने से एक ओर का ट्रेक पर फिलहाल यातायात पूरी तरह से बंध है डाउन ट्रेक की ट्रेने प्रभावित सूतरों के अनुसार पेड के गिरने के कारण डाउन ट्रेक प्रभावित हुआ है इससे नर्सियपुर से चलकर जबलपुर की और आने वाली गार्डियों को करकबेल और उसके आगे एटारसी की और पढ़ नए वाले स्टेशनों पर फिलहाल रोग दिया गया है रेल प्रशासन डाउन ट्रेक से पेड़ हटाने के साथ ही अब ट्रेनों को निकालने का प्रयास कर रहा है एक कर्मचारी घायल सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार रेल प्रशासन ने पेड़ को काट कर जल्द से जल्द ट्रेक को दुरस्त कराने के लिए बड़ी टीम लगा दी है वहीं ओची वायर को जूडने के लिए भी जबलपुर से इंजिनेरिंग विभाग के टीम रवाना होगी है रेलवे की हरबड़ी से पेड़ काटने के दौरान एक रेल कर्मी के घायन होने की सूचना भी मिली है जिसे उबचार के लिए गोटे गाउं अस्तपाल भेजा गया है करकेबल में रोकी जनता घटना के कुछ देर ही बाद ही ट्रेक से ट्रेन क्रमांक 13200 जनता एक्सप्रेस गुजरने वाली थी लेकिन ट्रेक पर पेड़ गिरने की सूचना मिलते ही उसे करकबेल स्टेशन पर रोक दिया गया जनता एक्सप्रेस करीब दो घंटे तक करकबेल में खड़ी रही उसके बाद ट्रेन को अब टेरन से निकाला गया वहीं दोपहर बाद हुए हाथ से और शाम के वक्त ट्रेनों की आवाजाही के अधिक भार के कारण रेलवे को ट्रेक दुरस्त करने में भी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है